गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के the Hindu editorial vocabulary की। वोकैबलरी से पहला एडिटोरियल का हेडिंग आप देख सकते हैं, इसे आप एडिटोरियल सर्च कर पाएंगे। पहले एडिटोरियल से पहला वर्ड है रिजिक। रिजिक यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। रिजिक का मतलब होता है किसी काम को और बेहतर ढंग से करने के लिए उसमें कुछ एक सुधार करना, या फिर हम बोल सकते हैं कुछ एक अलग मेथड्स अपनाना, उसे बोला जाता है रिजिक। सिनोनिम्स है रिवैम्प, रिवर्क, एडजस्ट, रीइक्विप और मॉडिफाई। एंटोनिम्स है ब्रेक, क्रश, डैमेज और डेमोलिश। एग्जाम्पल है the government is rigging rigging some tax assessment methods. तो गवर्नमेंट इसके बारे में विचार कर रही है, जो टैक्स जो असेसमेंट की जो विधियां हैं उनमें किस तरह से कोई सुधार किए जाएं और अलग विधि अपनाई जाए उसको असेस करने के लिए, इसके बारे में गवर्नमेंट जो है वो सोच रही है। अगला हमारा शब्द है इंडिस्पेंसेबल। इंडिस्पेंसेबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड। इंडिस्पेंसेबल का मतलब होता है ऐसी कोई बात जो बेहद ज़रूरी हो, अनिवार्य हो, जिसके बिना काम ही ना चल सके, अपरिहार्य, उसे बोला जाता है इंडिस्पेंसेबल। सिनोनिम्स है एसेंशियल, नेसेसरी, रिक्वायर्ड, इंपेरेटिव और क्रूशियल। एंटोनिम्स है अननेसेसरी, डिस्पेंसेबल, नीडलेस और नॉन एसेंशियल। एग्जाम्पल है कि आज के दिनों में इस देश में जो है सरकार होना एक ज़रूरत बन गई है, अनिवार्य हो चुका है। अगला हमारा शब्द है एजिलिटी। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। एजिलिटी का मतलब होता है चुस्ती दिखाना, तेजी दिखाना, दक्षता दिखाना, चुस्ती फुर्ती दिखाना किसी काम को करने के लिए। स्पीड, चुस्ती, उसे बोल, बोला जाता है एजिलिटी। सिनोनिम्स है निम्बलनेस, लाइटनेस, डेक्सटेरिटी, क्विकनेस और एलेक्रिटी। एंटोनिम्स है क्लमसीनेस, लेजीनेस और ग्रेसलेसनेस। एग्जाम्पल है चीफ एग्जीक्यूटिव जो ऑफिसर थे उन्होंने अपनी जो क्रियान्वयन उनकी विधि थी, रिमार्क, उन्होंने उसमें जो उनका वर्क शेड्यूल था, कार्य सूची थी, उसमें बड़ी चुस्ती दिखाई, कार्य करने में बड़ी तेजी दिखाई जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे। अगला हमारा शब्द इंडक्टेड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। इंडक्टेड का मतलब होता है किसी चीज में किसी चीज को शामिल करना, नियुक्त करना या शामिल करना। जैसे यहाँ पे इमेज में भी आप देख सकते हैं, वायुसेना में इन दो जो एयरप्लेन से इनको शामिल किया गया उसके बेड़े में, वायुसेना के बेड़े में इनको शामिल किया गया। तो इंडक्टेड का मतलब होता है किसी चीज में किसी चीज को शामिल करना, या फिर सेना में भर्ती करने की सेंस में भी इस वर्ड का यूज होता है। That is called inducted. Synonym से इनिशिएटेड, इंट्रोड्यूस्ड, इनॉग्रेटेड, स्टार्टेड और एनलिस्टेड। एंटोनिम से अबोलिश्ड, केयरलेस, डिनाइड और एंडेड। एग्जाम्पल है eight years later she was inducted into the International Tennis Hall of Fame. तो किसी महिला की बात की जा रही है कि आठ सालों के बाद उन्हें टेनिस के राष्ट्रीय स्तर जो हॉल ऑफ फेम होता है उसमें उन्हें शामिल किया गया।
अगला हमारा शब्द है लीजन। लीजन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड, इंपॉर्टेंट वर्ड है। लीजन का मतलब होता है किसी भी तरह का कोई दल, समूह या फिर सैन्य दल को बोला जाता है लीजन। सिनोनिम्स है army, many, crowd, numerous, multitude. Antonym से फ्यू, हैंडफुल और एस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, two days later he spoke for the last time to the Indian legion. तो ये किसी व्यक्ति के बारे में बात कही जा रही है कि दो दिन के बाद अंतिम बार उसने इंडियन का जो समूह था, लीजन था, इंडियन लीजन के साथ उन्होंने बात की। अगला हमारा शब्द है ऑटोनॉमी। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ। ऑटोनॉमी का मतलब होता है स्वयं शासन, स्वतंत्रता, लिबर्टी, उसे बोला जाता है ऑटोनॉमी, फ्रीडम। सिनोनिम्स है freedom, independence, liberty, sovereignty. Antonyms है डिपेंडेंस, कैप्टिविटी, कंस्ट्रेंट और एनसेल्वमेंट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि टीन टीनेजर्स को जो है थोड़ी सी पेरेंट्स को ये करना होगा कि टीनेजर्स को युवावस्था में पहुँचने से पहले उनको थोड़ी सी फ्रीडम दे देनी होगी, जिससे कि वो अपने डिसीजंस लेने के लिए प्रिपेयर हो सकें जब वो अडल्ट हों। अगला हमारा शब्द है रिलेंटलेस। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। रिलेंटलेस का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो कि बिना रुके चले, लगातार चलता रहे, उसे बोला जाता है रिलेंटलेस। सिनोनिम्स है इनएक्सोरेबल, अनरिलेंटिंग, इनफ्लेक्सिबल, परसिस्टेंट। एंटोनिम्स है एंडिंग, इंटरमिटेंट, बेनेवोलेंट और स्पोरेडिक। एग्जाम्पल है the relentless fight against crime, तो जुर्म के प्रति लगातार लड़ाई की बात कही जा रही है। अगला हमारा शब्द है रिहेबिलिटेशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। रिहेबिलिटेशन का मतलब होता है बहाली करना, किसी चीज़ का पुनरुद्धार करना, रिकवर करना, रिस्टोर करना किसी चीज़ को, उसे बोला जाता है रिहेबिलिटेशन। सिनोनिम्स है रिकवरी, रिस्टोरेशन, रिकंस्ट्रक्शन, रिन्यूअल और रेनोवेशन। एंटोनिम्स है डीके, रिग्रेशन, सिकनेस और डिटेरियोरेशन। एग्जाम्पल है there is an alcohol and drug rehabilitation centre adjacently our house. Adjacently होता है बिल्कुल पास में, तो ये बात कही जा रही है कि हमारे घर के समीप में अल्कोहल और जो ड्रग का रिहेबिलिटेशन सेंटर है वो हमारे घर के पास ही है। अगला हमारा शब्द है एक्सक्लूजन। एक्सक्लूजन यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है वर्ड। एक्सक्लूजन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का या तो बहिष्कार करना या फिर बाहर करना किसी चीज़ को किसी चीज़ में से। जैसे इंक्लूजन होता है तो उसका उल्टा होता है एक्सक्लूजन, ठीक है, बहिष्कार करना या बाहर रखना किसी को, उसे बोला गया एक्सक्लूजन। सिनोनिम्स एक्सेप्शन, एक्सपल्शन, इजेक्शन और रिमूवल। एंटोनिम्स इंक्लूजन, एक्सेस, लॉकडाउन और एडिशन। एग्जाम्पल है he had a hand in my exclusion from the committee. तो कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि उस कमेटी से बाहर निकालने में उस व्यक्ति का हाथ है, उसने मुझे उस कमेटी से जो है वो बाहर किया। अगला हमारा शब्द है कम्युनिके। यहाँ से दूसरा एडिटोरियल भी शुरू हो रहा है। हेडिंग आप देख सकते हैं। कम्युनिके का मतलब होता है किसी तरह का कोई आधिकारिक जो वक्तव्य होता है, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्टेटमेंट, ऑफिशियल स्टेटमेंट दी जाती है, शासकीय सूचना, उसे बोला जाता है कम्युनिके। कम्युनिके के सिनोनिम्स है डिस्पैच, स्टेटमेंट, रिपोर्ट, मैसेज और अनाउंसमेंट। एंटोनिम्स है कलेक्ट, डिनाइल, डेरिलेक्शन, डिसरिगार्ड और फुलिशनेस।
एग्जाम्पल है after one of its official communiques become public. तो किसी अधिकारी की बात हो रही है कि उसके जो शासकीय जो उसकी विज्ञप्ति थी, काफ़ी सारी जो ऑफिशियल स्टेटमेंट थी, उसमें से एक को सार्वजनिक जो है वो कर दिया गया। अगला हमारा शब्द है प्रोसिक्यूशन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। प्रोसिक्यूशन का मतलब होता है किसी के खिलाफ अदालत में अभियोजन चलाना, किसी तरह का मुकदमा चलाना, उसे बोला जाता है प्रोसिक्यूशन। सिनोनिम्स है litigation, pursuance, lawsuit, accusation. Antonyms है डिफेंस, डिमरर, डिनाइल और अक्लेम। एग्जाम्पल है yesterday the head of the government called for the prosecution of those responsible for the deaths. कि पिछले कल एक सरकारी अधिकारी की बात की जा रही है कि जो इन मृत्यु के लिए जिम्मेदार था उनके खिलाफ जो है उस गवर्नमेंट ऑफिशियल ने बोला कि उनके इनके खिलाफ अदालत में मुकदमा चलाया जाना चाहिए। अगला हमारा <clears throat> शब्द है सबज्यूम्ड। सबज्यूम्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। सबज्यूम्ड का मतलब होता है शामिल करना, सम्मिलित करना, किसी चीज़ को किसी चीज़ में समाविष्ट करना, इंक्लूड करना, उसे बोला गया है सबज्यूम्ड। सिनोनिम्स इंक्लूड, इनकॉर्पोरेट, कंप्राइज और एडमिट। एंटोनिम्स है सेसेशन, डिलीवरी, रिलीज और डाउनफॉल। एग्जाम्पल देख लीजिए, after that the two alliances might be subsumed into a new European security system. ये बात कही गई है कि इसके बाद जो दो अलायंसेस थी उनको एक एक ही बना दिया गया, यूरोपियन सिक्योरिटी सिस्टम में उन्हें शामिल कर लिया गया। अगला हमारा शब्द है इंस्टेंस। इंस्टेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। इंस्टेंस का मतलब होता है किसी तरह के कोई उदाहरण देना, किसी बात का हम एग्जाम्पल पेश कर रहे हैं, मिसाल पेश कर रहे हैं, उसे बोला जाता है इंस्टेंस। इजी वर्ड है। अगला शब्द है सफाइज। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। सफाइज का मतलब होता है पर्याप्त होना, उपयुक्त होना, सफिशिएंट होना, उसे बोला जाता है सफाइज। अगला हमारा शब्द है स्टेम। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। स्टेम का मतलब होता है किसी भी चीज़ को अपने काबू में करना, नियंत्रण में करना, प्रतिबंधित करना, उसे बोला जाता है स्टेम। अगला हमारा शब्द है हिंज। हिंज यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। हिंज का वैसे मतलब होता है दरवाजे, खिड़कियाँ जिस पे टिकी होती हैं, ये जो दिखाया है मैंने इमेज में, इसे बोला जाता है हिंज। या फिर हम बोल सकते हैं किसी भी चीज़ पर निर्भर रहना, डिपेंड होना, उसे बोला गया है हिंज एडिटोरियल में। सिनोनिम्स है pivot, link, depend, joint, axis. Antonyms है सेल, चैलेंज, चेक और कॉम्बैट। एग्जाम्पल है his absence is the hinge of our plan. तो कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि उसकी अनुपस्थिति, उसकी अनुपस्थिति में हमारी जो सारी योजना हमने तैयार की है ये उसकी अनुपस्थिति पे डिपेंड करती है। अगला हमारा शब्द है इम्पेंज। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। इम्पेंज का मतलब होता है किसी एक घटना का या किसी एक बात का दूसरी बात पर साफ तौर पर असर दिखाई देना और मोस्ट प्रोबेबली वो असर प्रतिकूल हो, नेगेटिव इम्पैक्ट हो, उसे बोला जाता है इम्पेंज। सिनोनिम्स है infringe, encroach, intrude, invade. Antonyms है डॉज, अवॉइड, एक्सटोल और कैलकुलेट। एग्जाम्पल देख लीजिए, I am not going to let my job impinge on my home life. तो कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहूँगा कि जो मेरी जॉब है उसका असर जो है मेरी घर की ज़िंदगी पर पड़े, घरेलू ज़िंदगी पर पड़े। अगला हमारा शब्द है रिवैम्प। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। रिवैम्प का मतलब होता है सुधार करना, किसी चीज़ में पुनर्निर्माण करना, नया करना, मरम्मत करना, उसे बोला गया है रिवैम्प। सिनोनिम्स है रीमॉडल, रेनोवेट, रिफर्बिश, ओवरहॉल। एंटोनिम्स है डैमेज, डेमोलिश, डिस्ट्रॉय और रुइन। एग्जाम्पल देख लीजिए, all the countries political parties have accepted that it is time to revamp the system. तो ये देश की सभी पार्टियां, ये बात कही गई है कि सभी जो राजनीतिक दल थे उन्होंने सभी ने माना कि सिस्टम को रिवैम्प करने की ज़रूरत है, नया करने की ज़रूरत है, कुछ एक चेंजेस करने की उसमें ज़रूरत है। अगला हमारा शब्द है एयर। एयर यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, न्यू वर्ड भी है। एयर का मतलब होता है किसी तरह की कोई गलती हो जाना, कोई भूल हो जाना, कोई मिस्टेक होना, उसे बोला जाता है एयर। एयर के सिनोनिम्स है स्लिप, मिसकैलकुलेट, ब्लंडर, मिस्टेक, सिन और गूफ। एंटोनिम्स एक्यूरेट, करेक्ट और बी राइट। एग्जाम्पल देख लीजिए, ही erred in construction due to his illness. तो किसी व्यक्ति की बात की जा रही कि उसने कंस्ट्रक्शन का काम करते समय गलती कर दी ड्यू टू, क्योंकि वो बीमार था, इस कारण उससे भूल हो गई, गलती हो गई कंस्ट्रक्शन के समय। अगला हमारा शब्द है फ्रेट। फ्रेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। फ्रेट का मतलब होता है किसी बात को लेकर हम चिंतित हैं, दुखी हैं, अपनी चिंता प्रकट करना, उसे बोला जाता है फ्रेट। सिनोनिम्स है वरी, चैफ, एगोनाइज और ट्रबल। एंटोनिम्स है काम, पैसिफाई, अपीज और कंफर्ट। एग्जाम्पल है I was working all hours and constantly fretting about everyone else problems. तो कोई व्यक्ति ये बात बोल रहा है कि मैं, मैं काम करता रहा, पूरे समय मैं काम ही करता रहा और लगातार यही सोचता रहा, यही सोचकर चिंतित होता रहा, दूसरों की जो समस्याएं हैं यही सोचकर मैं चिंतित होता गया, दुखी होता गया। तो ये लास्ट वर्ड था आज की वोकैबुलरी से। आई होप आपको, अ, वीडियो फ्रूटफुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, कुछ एक नए वर्ड्स आज भी आपने सीखे होंगे। इस वीडियो में इतना ही। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.